Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो चैप्टर चल रहा था हम लोग का माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल का pratyavarti dhara, और pratyavarti dhara में हमने कहाँ तक कर लिया था आपको याद होगा। pratyavarti dhara में हमने प्रतिरोध, सिंपल प्रतिरोधी परिपथ कर लिया था, और उसके पहले मैंने आपको प्रतिरोध, प्रतिघात और प्रतिबाधा के बारे में अंतर बता दिया था। तो यहाँ पर एक बार देख लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं कि प्रतिरोध, प्रतिघात और प्रतिबाधा में क्या अंतर है। तो प्रतिरोध देखिए क्या कह रहा है, किसी चालक द्वारा धारा के मार्ग में डाले गए अवरोध को प्रतिरोध कहते हैं। इसका मान pratyavarti dhara की आवृत्ति पर नहीं निर्भर करता है और इसे किससे रिप्रेजेंट करते हैं, आर से। ये मैंने आपको बताया था। अब प्रतिघात की बात करते हैं, याद होगा आपको प्रतिघात मैंने दो प्रकार के बताए थे, एक मैंने बताया था एक्स एल और एक मैंने बताया था एक्स सी। एक्स एल को बोलते हैं शुद्ध प्रेरकीय प्रतिघात, ओके, एक्स एल को बोलते हैं शुद्ध प्रेरकीय प्रतिघात और एक्स सी को बोलते हैं क्या, धारतीय प्रतिघात। तो बच्चों दो प्रकार के प्रतिघात यहाँ पे होते हैं। तो प्रतिघात किस पर निर्भर करता है, आवृत्ति पर। तो प्रतिघात की परिभाषा पढ़ते हैं। pratyavarti dhara में प्रेरक कुंडली अथवा संधारित्र द्वारा धारा के मार्ग में डाली गई रुकावट को प्रतिघात कहते हैं। इसका मान pratyavarti dhara की आवृत्ति पर निर्भर करता है, इसे एक्स से प्रदर्शित करते हैं। अब प्रतिबाधा की बात करते हैं, तो जब आपके पास में तीन में से कोई दो हो जाते रहे तो कुल प्रतिरोध जो रहता रहा उसे प्रतिबाधा कहते रहे। pratyavarti dhara परिपथ में ओमीय प्रतिरोध, प्रेरक कुंडली और संधारित्र में दो या दो से अधिक द्वारा pratyavarti dhara के मार्ग में डाली गई रुकावट को प्रतिबाधा कहते हैं। इसका मान आवृत्ति pratyavarti dhara की आवृत्ति पर निर्भर करता है, इसे जेड से प्रदर्शित करते हैं। तो हमने कल देखा कि किस प्रकार से समीकरण हुआ करता है, अ, किस चीज़ का बताया था मैंने आपको, आरएल सर्किट का। कल मैंने आपको आरएल सर्किट का डेरिवेशन पूरा का पूरा करके बताया था कि आरएल सर्किट का डेरिवेशन क्या हुआ करता है, ये आपने देख लिया था। ओके, तो मित्रों आरएल सर्किट में कल जो महत्वपूर्ण बातें एक बार बताई हैं, मैं एक बार फिर से बता देता हूं। ये आपके पास में एल है, ये आपके पास में आर है, और सॉरी आरएल सर्किट कल मैंने नहीं पढ़ाया, कल मैंने एल सर्किट आपको पढ़ाया था, प्योरली एल, शुद्ध प्रेरकी परिपथ। और कल मैंने आपको बताया था शुद्ध प्रेरकी परिपथ में जो वोल्टेज हुआ है वो लीड करता है, और कल आपने देखा था कि V की जो वैल्यू आई थी V equal to V zero sine omega T, और जो I आया था I equal to I zero sine omega T minus pi by two. तो मेन इसका फेजर डायग्राम हुआ करता है, आप जानते हैं फेजर डायग्राम में मैंने बताया था कि यदि ये थीटा इक्वल्स टू ज़ीरो है, मतलब omega T equals to zero है, सो यहाँ पर जो वोल्टेज है ये किसी पर्टिकुलर एंगल ओमेगा टी पर होगा, और ये इसका शिखर मान है we zero, और उससे 90 डिग्री नीचे यानी कि लैग, लैग को हिंदी में बोलते हैं पश्चगामी। लैग को हिंदी में क्या बोलते हैं? पश्चगामी। और लीड लीड को इंग्लिश में बोलते हैं अग्रगामी। आपने देखा होगा टेस्ट मैच में <clears throat> भारत ने न्यूजीलैंड से 200 रनों की लीड ले ली, ऐसा न्यूज़पेपर में लिखा आता है, तो इसको बोलते हैं अग्रगामी। और ये देखिए यहाँ पर ये एंगल कितनी डिग्री है? 90 डिग्री। और ये करंट क्या जाएगी? आई ज़ीरो। तो कल इतनी बातें हमने करी थी अपने इस डेरिवेशन को लेके, आर एल सर्किट को लेके। और एक चीज़ यहाँ पे समझ में आ चुका है कि वोल्टेज और करंट के बीच का जो कोण हुआ करता है वो कोण कितने डिग्री हुआ करता है आपके पास में देख लीजिए, ये कोण जो है 90 डिग्री हुआ करता है। चलिए तो come back to the topic. अब हमारे पास आज जो डेरिवेशन है तो इसको पहले देख लेते हैं, ये क्या कह रहा है। एक pratyavarti dhara परिपथ में केवल एक ओमीय, मतलब शुद्ध ओमीय परिपथ है भाई, ये तो हम कर चुके हैं। और इंपॉर्टेंट क्या होता है, इसमें करंट का मान होता है, बस इसको ये देख लिया करिए, करंट का मान I zero sine omega T है ना। एक तरीके से रिवीजन भी करते जा रहे हैं। आज का टास्क हमारा ये है दोस्तों, एक pratyavarti dhara परिपथ में केवल एक संधारित्र लगा है, शुद्ध संधारित्र लगा है। परिपथ का आरेख बनाइए, कालांतर निकालना है, धारा निकालनी है एवं धारतीय प्रतिघात ज्ञात करना है। देखो क्या क्या निकालना है आपको, कालांतर निकालना है, धारा निकालनी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के डेरिवेशन की। तो एक <clears throat> अपने मोबाइल की ब्राइटनेस बढ़ा लीजिए। क्या करेंगे देखिए, यहाँ पे एक कैपेसिटर ले लीजिए, ये आपके पास में कैपेसिटर है जिसकी धारता कितनी है, सी है। और आपने यहाँ पर वोल्टेज लगा करके प्रत्यावर्ती वोल्टेज प्लस और माइनस लगा करके यहाँ से धारा भेजी है। ओके, तो पहले वोल्टेज आपने लगाया है V zero sine omega T. जैसे ही आप वोल्टेज लगाओगे ये कैपेसिटर चार्ज होने लगेगा और चार्ज होने के लिए ये क्या करेगा, अपने आप से धारा चलाना शुरू कर देगा। आइए तो देखिए वोल्टेज का समीकरण क्या है, किसी क्षण वोल्टेज का समीकरण है V equal to V zero sine omega T. अब हम <clears throat> कैसे करते हैं वोल्टेज के लिए, हमारे पास जो कैपेसिटर का रूल होता है, कैपेसिटर में किसी मोमेंट पर जो चार्ज आता है, किसी क्षण पे चार्ज आता है, तो कैपेसिटर पर चार्ज की मात्रा होती है क्या, सी वी। यहाँ से उठेगा डेरिवेशन, भैया Q equal to C V होती है, सबको पता है। तो ये भी Q equal to C V कर दिया। अब देखिए यहाँ से तो Q equal to कितना हो जाएगा, V की वैल्यू रखने पर C V naught sine omega T, क्योंकि V की वैल्यू आपने V zero sine omega T रख दी है। अब इसके बाद आपको निकालना है करंट। तो आप जानते हैं कि जो करंट होती है I is equal to होती है क्या, D Q by D T, किसी क्षण बहने वाली धारा, किसी क्षण बहने वाली धारा, किसी क्षण इसलिए क्योंकि वोल्टेज बदल रहा है, वोल्टेज बदलेगा तो धारा बदलेगी। आइए <clears throat> निकालते हैं धारा, d by D T, Q की जगह कितना, C V zero sine omega T, C V zero constant है, साइन ओमेगा टी का अवकलन होगा, ओमेगा बाहर आ जाएगा, omega C V zero sine omega T. Okay, अब यहाँ पर आपके सामने एक चमत्कारिक चीज़ के रूप में मैं लिख रहा हूँ। देखिए वी जीरो को आप ऊपर लिख सकते हो, और क्या सी ओमेगा को वन बाई ओमेगा सी नहीं लिखा जा सकता? बिल्कुल लिखा जा सकता है, क्योंकि वन बाई ओमेगा सी पलटी मार करके ऊपर आ जाएगा और ये क्या हो जाएगा, कॉस ओमेगा टी।
ओके, तो ये क्या बन गया आपके पास में, देखिए ये बन गया आपके पास में वी ज़ीरो अपॉन कितना होता है ये एक्स सी, क्योंकि मैंने आपको पढ़ा रखा है कि एक्स सी यानी कि धारती प्रतिघात कितना होता है, वन अपॉन ओमेगा सी। ये बच्चों आप पढ़ रखे हैं, धारती प्रतिघात वन अपॉन ओमेगा सी होता है। <clears throat> तो यहाँ पे एक्स सी बन गया। अब कॉस ओमेगा टी को क्या लिख सकता हूँ मैं, इसको मैं लिख सकता हूँ sine omega t plus pi by two, मतलब साइन ओमेगा टी में कितना जोड़ोगे 90, तो ये आपके पास में आ गया कॉस ओमेगा टी। तो अब देखिए फाइनली आपके पास डेरिवेशन आ चुका है V zero upon X C, V zero upon X C. X C क्या होता है, प्रतिघात होता है। वी ज़ीरो क्या होता है, उच्च वोल्टेज होता है, शिखर वोल्टेज होता है। ओके, और V zero voltage upon resistance क्या बनता है, करंट बनता है। तो V zero upon X C क्या बन गया, ये देखो यहाँ पे लिखा नहीं है, वी ज़ीरो के नीचे एक्स सी बनेगा और V zero upon X C क्या बन गया, आई ज़ीरो। तो आपके पास ये मैं लिख सकता हूँ कि करंट I equal to, इसकी जगह क्या आ जाएगा, I zero sine omega t plus pi by two. तो साफ दिख रहा है कि यहाँ पे जो धारा है वो क्या है, वोल्टेज से अग्रगामी है, मतलब धारा जो है आगे चल रही है। इस बार वोल्टेज पीछे हो गया है और धारा क्या हो गई है, आगे हो गई है। यस, तो कालांतर की बात करते हैं तो यहाँ पर कालांतर कितना आएगा, कालांतर को रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा फाई से, और डेल्टा फाई बराबर कितना होगा, पाई बाई टू। ओके, तो समीकरण एक और तीन से स्पष्ट है कि शुद्ध धारता युक्त pratyavarti dhara परिपथ में आई वोल्टेज भी से कला में कितने degree, pi by two radian या 90 डिग्री आगे होता है। अगर आप इसका फेजर डायग्राम बनाना चाहें तो किस तरीके से बनाएँगे, देखिए वोल्टेज को आपको इस बार पीछे रखना है और करंट को इस बार आगे रखना है 90 डिग्री। तो यदि फेजर डायग्राम इसका बनाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से फेजर डायग्राम बना लीजिए। <clears throat> ये अपनी कौन सी एक्सिस है, omega t equal to theta equal to zero, और यहाँ पर अपना चल रहा है क्या, वोल्टेज we not we, क्योंकि we equal to कितना है, V zero sine omega t, और करंट इससे 90 डिग्री आगे, किससे, वोल्टेज से, तो ये करंट जाएगी इससे 90 डिग्री आगे, ये तो ये आपकी बनेगी करंट I not. Okay, कितने डिग्री आगे, 90 डिग्री। और करंट की इक्वेशन क्या लिखी हुई है, I equal to I naught sine omega t. तो ये आपके पास दोस्तों करंट की इक्वेशन आ गई, आपके पास वोल्टेज की इक्वेशन आ गई है। ओके, आइए अब बात करते हैं प्रतिघात। तो प्रतिघात तो देख ही लिया भाई साहब अपन ने, प्रतिघात कितना होता है अपने पास में बन गया एक्स सी। ओके, एक्स सी अभी आपने बनाया था, क्या बनाया था, V naught upon I naught. Okay, V naught upon I naught को क्या बोलते हैं अपन, एक्स सी।
क्यों बोलते हैं? आपने पढ़ा है ओम का नियम, V equal to होता है आर आई, तो रेजिस्टेंस बराबर होता है कितना, V upon I. तो यहाँ पे क्या है, प्रेरक कुंडली, सॉरी धारता लगी हुई ना, तो धारता के लिए V naught upon I naught को क्या बोलेंगे, एक्स सी बोलेंगे। ये देखो यहाँ पे परिवर्तन किया अपन ने, V naught upon X C को क्या लिख दिया था, I naught, voltage upon resistance equal to current. Okay, तो जब <clears throat> V naught upon X C equal to I naught है तो भैया एक्स सी कितना होगा, V naught upon I naught होगा। सो सिंपल। चलो ये हो गया। तो एक्स सी का मान कितना होता है, कल बताया था X C equal to omega C, और ओमेगा को क्या बोलते हैं अपन, two pi nu, two pi F, whatever जो भी लिखना हो लिख दो, तो टू पाई न्यू सी होता है। क्लियर है। अब शुद्ध जो आपने परिपथ बनाया है, धारती परिपथ, उसका फेजर डायग्राम यहाँ पे नहीं बनाया गया है। हालांकि फेजर डायग्राम मैंने पीछे बना दिया आपको, फेजर डायग्राम मैंने पीछे बना दिया है। ये देखिए इसका फेजर डायग्राम है। कुछ लोग इस फेजर डायग्राम को ऐसे भी बनाते हैं, तो उसमें कोई बुराई नहीं है। जैसे आपको परीक्षा बोध में फेजर डायग्राम ऐसे मिलेगा, वो कहते हैं वोल्टेज ये है, अरे भैया वोल्टेज ये है तो करंट ऊपर ले लो, लो, क्योंकि 90 डिग्री का ही तो फर्क बनेगा। तो ये वोल्टेज हो गई तो ये करंट हो गई, समझ गए ना। तो वोल्टेज से 90 डिग्री अग्रगामी करंट हुआ करती है। डन। बोलिए बच्चों, समझ में आ गया सभी को?
Yes sir.
ठीक, Okay.
Yes sir.
तो अब ये देखिए अपना है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13। एक pratyavarti dhara में केवल शुद्ध प्रेरकत्व परिपथ लगा हुआ है। तो ये तो अपन ने कर लिया। अब देखो जैसे यहाँ आप डायग्राम देखो आप, कल मैंने आपको अलग डायग्राम बनाया था प्रेरकी परिपथ का। मेरा प्रेरकी परिपथ का डायग्राम ये बना हुआ है, देखो अच्छा वाला डायग्राम। इन्होंने क्या बनाया, एकदम सस्ता वाला डायग्राम बनाया है। <laughs> ये देखो वोल्टेज इधर कर दिया और करंट को नीचे कर दिया, ओमेगा टी का नामो निशान पता नहीं चल रहा, मतलब गलत नहीं है मगर सस्ता वाला डायग्राम है, ठीक है ना। चलो <clears throat> तो ये डेरिवेशन कल हम कर चुके हैं और अपन ने देख लिया था कि करंट का मान ओमेगा टी से पाई बाई टू डिग्री पीछे हुआ करता है। ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं, कालांतर भी देख चुके हैं। ओके, अब देखिए बच्चों, ये आपने देख लिए सिंपल सर्किट, आपने जो सिंपल सर्किट देख लिए हैं। अब हमारे पास आ रहे हैं कॉम्बिनेशनल सर्किट, मतलब कि अलग-अलग सर्किट जो संयोजन से बनते हैं। तो आपने प्योर आर देख लिया, प्योर एल देख लिया, प्योर सी देख लिया। अब हम आपको ऐसे सर्किट दिखाएंगे जो कि संयोजन से बन रहे हैं। हमने धारा का शिखर मान निकाल लिया, ये धारा का शिखर मान का सवाल है। हमने pratyavarti dhara का औसत मान निकाल लिया। ओके, <clears throat> अब चलिए देखते हैं कॉम्बिनेशनल सर्किट, मतलब ऐसे सर्किट जो कि संयोजन से बनते हैं। तो हेडिंग लगाएंगे कॉम्बिनेशनल सर्किट, संयोजी परिपथ जो कि संयोजन से बनते हैं।
हम्म कॉम्बिनेशनल सर्किट में जो हमारे पास संयोजन से परिपथ बनते हैं, जो हमें पढ़ना है, हमें पढ़ना है आरएल सर्किट, हमें पढ़ना है आरसी सर्किट और हमें पढ़ना है आरएलसी या इसी का नाम है एलसीआर। ये सर्किट हमें पढ़ना है जो कॉम्बिनेशन से बनते हैं। बाकी के होते तो हैं बट हमारे सिलेबस में नहीं है, तो उनकी चिंता मत करिए। तो ये है संयोजी परिपथ, जो कि दो <clears throat> या दो एलिमेंट से ज़्यादा विद्युत अवयवों के संयोग से बनते हैं। विद्युत अवयव मतलब प्रतिरोध हो गया, धारित संधारित्र हो गया, आपका कुंडली हो गई, इनके संयोग से बनने वाले परिपथी को हम संयोजी परिपथ बोलते हैं। आइए तो पहला सवाल उठाते हैं बच्चों। पहला, और एक बात मैं बता दूँ कि ये जो तीनों परिपथ बनते हैं, इनको बनाने के लिए आपको फेजर डायग्राम यानी कि कला, कला वक्र का, कला चित्र का बढ़िया ज्ञान होना चाहिए, तभी आप इसको बना पाएंगे। ठीक है ना। कला चित्र का बढ़िया ज्ञान होना चाहिए, तभी आप इसको बना पाएंगे। अच्छा, एक बात मैं आपको यहाँ बताना भूल गया, मैं एक बता देता हूँ। मैं इसका वेव डायग्राम नहीं बनाया मैंने। किसका वेव डायग्राम? धारिता का। तो धारिता का वेव डायग्राम मैं नहीं बनाया हूँ, तो मैं धारिता का वेव डायग्राम यहाँ पे बना देता हूँ आपके लिए, धारती परिपथ का। देखिए, तो अभी आपने देखा था कि V का मान कितना होता है, V zero sine omega T. तो V का मान V zero sine omega T होता है, तो ये अधिकतम वोल्टेज है और इसमें कौन डांस करेगा, इसमें वोल्टेज डांस कर रहा है, ये देखिए। ओके, अब <clears throat> करंट क्या करती है, करंट लीड करती है, कितने से, पाई बाय टू से। तो I equal to I zero sine omega T plus pi by two, ठीक है ना, sine omega T plus pi by two. Diagram बनाने के लिए हम पूछते हैं तुम पैदा कब हुए थे, पैदा मतलब तुम जीरो कब थे, तुम्हारा कोण जीरो कब था। तो ये बोलेगा हम जब पैदा हुए थे तो हमारा कोण जीरो कर दो, तो omega T plus pi by two बराबर कितना, जीरो, मतलब omega T is equal to minus pi by two. और बच्चों आपको पता है कि जो जल्दी पैदा होता है वो घर का बड़ा होता है, तो यहाँ पर करंट जो है, जो वोल्टेज है वो जीरो पे पैदा हो रहा है, और जो करंट पैदा हो रही है वो कितने पे, माइनस पाई बाई टू पे। तो ये देखिए <clears throat> जो घर में पहले पैदा होता है वो क्या करता है, वो लीडर होता है, वो लीड करता है। तो यहाँ पर देखिए करंट पहले पैदा हुई है इस बिंदु पर और वोल्टेज पहले बाद में पैदा हुआ है, और दोनों के बीच का जो कला कोण है, फेज डिफरेंस है, वो कितना दिख रहा है, पाई बाई टू। तो बताइए समझ में आया कौन है अग्रगामी, अग्रगामी कौन है? हाँ, करंट की वोल्टेज।
करंट।
बोलिए बच्चों।
धारा सर।
धारा, बिल्कुल सही।
धारा।
धारा यहाँ अग्रगामी है क्योंकि धारा का जन्म पहले हुआ है, ठीक है, यस, तो इसलिए धारा यहाँ पे अग्रगामी है। यस, तो इसका समीकरण आप लिखें चाहें तो लिख सकते हैं I equal to I zero sine omega T plus pi by two. ये है धारा और ये ब्लैक कलर में आपको वोल्टेज दिखाई दे रहा है, तो ब्लैक कलर का वोल्टेज कितना हो जाएगा, V equal to V zero sine omega T. Done बच्चों, क्लियर है अच्छे से?
Yes sir.
Yes sir.
Screenshot ले लीजिए इसका।
Done sir.
Okay, चलिए, तो हम बात कर रहे थे अपने कॉम्बिनेशनल सर्किट की। कॉम्बिनेशनल सर्किट में हम आ जाते हैं। तो कॉम्बिनेशनल सर्किट में आपको मैंने कहा कि कला चित्र आपको आना चाहिए। तो कॉम्बिनेशनल सर्किट में सबसे पहले हम लेते हैं आर एल सर्किट, यानी कि प्रतिरोधीय प्रेरकीय परिपथ। तो प्रतिरोधी प्रेरकीय परिपथ में R L circuit, combinational circuit हम लेते हैं। आइए कैसे होगा, देखिए सबसे पहले आपके पास ये आर है और ये आपके पास में एल है, ओके, और आपने यहाँ पर एक सप्लाई लगा दी है, प्रत्यावर्ती सप्लाई, ऑल्टरनेटिंग सप्लाई, जिसका नाम है V equal to V zero sine omega T. अब जैसे ही यहाँ से सप्लाई जाएगी तो सीरीज में एक करंट सेट हो जाएगी, वो भी pratyavarti dhara होगी, और करंट जाने से इसके ऊपर कुछ वोल्टेज गिरेगा वी आर, और इसके ऊपर भी कुछ वोल्टेज आएगा V L, okay, V R plus V L, दो वोल्टेज हमारे पास आ चुके हैं। अब आप जानते हैं कि अगर धारा आई जा रही है तो वी आर इक्वल टू होगा कितना, आई इंटू आर, और वी एल कितना होगा, आई इंटू एक्स एल, क्योंकि पता है आपको V equal to I R होता है, तो इसका रेजिस्टेंस तो आर है तो वी आई आर, और इसका रेजिस्टेंस एक्स एल है तो आई इंटू एक्स एल। चलिए अब हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख, हम पहले फेजर डायग्राम बनाएँगे। हम पहले क्या बनाएँगे, फेजर डायग्राम। तो देखिए ये करंट है, ये करंट जा रही है इस फेज में, ओके, करंट आई है। आपको पता है कि जो वोल्टेज होता है, जो वोल्टेज हुआ करता है, किसका वोल्टेज, प्रतिरोध का वोल्टेज, वो हमेशा करंट के फेज में होता है। वी आर जो होता है वो करंट के कला में होता है। पहला डेरिवेशन आप याद कीजिए जिसमें वोल्टेज और करंट सेम फेज में गिरा करते थे, याद है आपको?
Yes sir.
कालांतर ज़ीरो डिग्री। तो वी आर और आई सेम फ़ेज़ में है। और आपको याद होगा कि जो वी एल है, वी एल वो 90 डिग्री पे हुआ करता है करंट से। तो ये आपके पास में वी एल हो गया। अब दोनों को मिला करके एक समांतर चतुर्भुज बनाइए, क्योंकि ये दोनों सदिश के रूप में यहाँ पे बर्ताव कर रहे हैं। वी आर की दिशा ये है, वी एल की दिशा ये है, और दोनों का जो नेट वोल्टेज आपको मिलेगा सदिश रूप में वो परिणामी वोल्टेज होगा। तो यहाँ देखिए ये वोल्टेज आ रहा है वी। ओके, तो आप पाइथागोरस थ्योरम से लिख सकते हैं कि V equal to V का square equal to V R का स्क्वायर प्लस वी एल का स्क्वायर। और ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा फ़ेज़ एंगल। क्यों फ़ेज़ एंगल? क्योंकि ये करंट की दिशा है और ये किसकी दिशा है? ये नेट वोल्टेज की दिशा है, परिणामी वोल्टेज की दिशा है। तो परिणामी वोल्टेज और करंट के बीच के कोण को क्या बोलते हैं? फ़ेज़ एंगल बोलते हैं, कला कोण बोलते हैं। चलिए <clears throat> वैल्यू पुट करते हैं। आप सब लोग जानते हैं कि V equal to कितना होता है? I R. But जब दो से दो से ज़्यादा एलिमेंट लगे हों तो V equal to I Z प्रतिघात आ जाएगा, और जब सिंगल एलिमेंट लगा हो एक्सएल या XC तो V equal to होता है I XL होता है या V equal to I X C होता है। तो आइए बनाते हैं यहाँ पे। तो ये क्या बन जाएगा? I Z का होल स्क्वायर इक्वल्स टू ये बन जाएगा I into are का square plus I into XL का स्क्वायर। तो I square Z square equal to I square R square plus I square XL का square. I square I square common लेके कैंसिल कर दीजिए, तो जेड स्क्वायर बराबर आ जाएगा आर स्क्वायर प्लस एक्सएल का स्क्वायर। तो Z equals to under root R square plus XL square. तो ये है बच्चों एल आर सर्किट की प्रतिबाधा। एल आर सर्किट की प्रतिबाधा आपके पास आ चुकी है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एल आर सर्किट की प्रतिबाधा इस तरीके से निकालते हैं। अब इसके बाद का बात करते हैं इसके कला कोण की, एंगल ऑफ फ़ेज़ की, कला कोण की आखिर ये जो है कितनी कला पे है, ठीक है ना। वोल्टेज और करंट के बीच का कालांतर कितना है, इसको कालांतर भी कहेंगे आप, ये कालांतर भी कहलाएगा। तो देखिए मैं क्या लगा सकता हूँ, मैं लगा सकता हूँ टेन फाई। आप जानते हैं टेन थीटा इक्वल टू होता है लंब बटे आधार। तो यहाँ पर कौन चल रहा है भाई साहब, यहाँ पे वी एल चल रहा है। क्यों? क्योंकि ये समांतर चतुर्भुज है। अगर ये वी एल है तो ये भी कितना होगा, वी एल। समांतर चतुर्भुज के आमने सामने की भुजाओं की लंबाई बराबर होती है। तो tan phi equal to V L upon कितना? वी आर लंब बटे आधार। सो बच्चों टेन फाई वी एल कितना पढ़ा अपन ने? I into X L V R कितना होता है? आई इंटू आर आई से आई कैंसिल हो गया, आंसर आ गया टेन फाई बराबर एक्स एल अपॉन आर. तो कलांतर कोण आएगा tan inverse XL by R. तो ये हो गया आपका R L circuit complete. Okay, R है, एल है। और याद रखिएगा जब भी आपको कोई कुंडली बोली जाए, कुंडली आदर्श कुंडली नहीं, ओनली कुंडली, तो जब भी कुंडली बोली जाए कि कोई कुंडली है एसी चैप्टर में, तो याद रखिएगा वो आर एल सर्किट ही होगा, क्योंकि कुंडली किसी ना किसी पदार्थ से तो बनी है और उस पदार्थ का प्रतिरोध तो होगा, तो उसको बोलते हैं R L circuit. This is R, this is L and this total circuit is called R L circuit. ये कहती कुंडली। और अगर आपको बोला जाए कि कोई आदर्श कुंडली है, ओके, अगर कोई कहे कि आदर्श कुंडली है, तो भाई आदर्श कुंडली का प्रतिरोध कितना होता है? जीरो। तो उस समय आपके पास केवल शुद्ध प्रेरक होगा, तो दोनों में फर्क होगा। अब देखो यहाँ पर आपने जो निकाला है, यहाँ पर देखिए कितना फर्क आएगा। वोल्टेज जो है करंट से फाई एंगल ऊपर जा रहा है, ओके। तो यहाँ पे करंट का समीकरण, वोल्टेज का समीकरण आपने क्या लिया था? V zero sine omega T. ये जो वोल्टेज था आपका, ये कितना था? V zero sine omega T लेकर के आप चले थे, ओके। तो V equal to V zero sine omega T आप लेकर के चले थे। कौन सा वोल्टेज? जो आपने अप्लाई किया था, जो आपने अप्लाई किया था वो वोल्टेज आप V zero sine omega T लेकर के चले थे, परंतु जो रिजल्टेंट वोल्टेज आया है, अप्लाई किया था वो ठीक है, परंतु जो आपका परिणामी वोल्टेज आया है, उस परिणामी वोल्टेज का जो फॉर्मूला आपके पास बना है वो कितना बना है? V equal to V zero sine omega T से कितने कोण आगे है? फाई कोण आगे है। यस, क्यों भाई आगे है कि नहीं है बताओ। ये देखो फाई कोण ऊपर उठ गया ना,
Yes sir.
हाँ। तो ये हो गया आपका आरएल सर्किट कंप्लीट। चलिए इसको जल्दी से नोट करिए, आपके पास एक मिनट का वक्त है। तो मित्रों यहाँ पर आपने देख लिया आरएल सर्किट। अब इसके बाद हम चलते हैं आरसी सर्किट पे। ओके, अगला जो सर्किट है हमारा जिसका नाम है आरसी सर्किट। तो हेडिंग बना लीजिए आरसी सर्किट। तो आरसी सर्किट में करना क्या है, एक आपको रेजिस्टेंस लेना है, एक आपको कैपेसिटर लेना है और आपको सीरीज में जोड़ देना है। और सीरीज में आपने इसमें अप्लाई पोटेंशियल करा है V equal to V zero sine omega T. ये आपका अप्लाइड पोटेंशियल है, ये नेट पोटेंशियल नहीं है, ये अप्लाइड है। अब जो आएगा वो अलग आएगा। तो यहाँ पे जैसे ही आपने लगाया तो धारा बहेगी pratyavarti dhara, और pratyavarti dhara के जाने से इसके ऊपर जो वोल्टेज ड्रॉप होगा वो कितना होगा, V R equals to I into R drop होगा, और इसके ऊपर वोल्टेज जाएगा V C equal to I into X C. चलिए अब देखिए, क्योंकि पूरे सर्किट में करंट एक ही है और क्यों ना हो सीरीज सर्किट है, तो सीरीज सर्किट में धारा हमेशा एक ही रहती है, बदलती नहीं है। जितनी धारा जाती है उतनी धारा आती है, तो धारा समान है। तो धारा का ये फेज आप ले लीजिए कि मान लीजिए इसमें आपकी धारा फ्लो हो रही है, ओके, आई। अब आप जानते हैं कि जो वी आर होता है, वोल्टेज होता है वी आर, वो क्या होता है, वो करंट के फेज में हुआ करता है। वी आर सबको पता है, क्योंकि वी आर भी कितना होता है, V zero sine omega T होता है, रेजिस्टेंस के ऊपर आने वाला वोल्टेज सेम होता है। और जो वी सी होता है वो करंट से नीचे जाता है। ये देखिए, अभी मैंने थोड़ी देर पहले पढ़ाया था कि जो वी सी होता है वो करंट के कहाँ जाता है, नीचे जाता है। <clears throat> ओके, जो वी सी हुआ करता है, कैपेसिटर में जो वोल्टेज हुआ करता है वो करंट के पीछे चलता है, क्योंकि कैपेसिटर में करंट आगे होती है। देखिए यहाँ पे मिल जाएगा आपको ऊपर, हम्म, ये देखिए कैपेसिटर के केस में करंट आगे है और वोल्टेज पीछे है, कितना, 90 डिग्री। तो देखिए आपकी जो करंट है, करंट से 90 डिग्री पीछे चल रहा है, कौन, वोल्टेज, ये 90 डिग्री है। अब आपको करना वही है, पैरेललोग्राम बनाइए, समांतर चतुर्भुज बनाइए, और यहाँ पर आपके पास में आ गया ओके वोल्टेज। तो अब इसको ज्वाइन कर देंगे तो ये नेट वोल्टेज निकलेगा। कॉम्प्लेक्स रूप में आप क्या कह सकते हैं कि V equal to V R plus iota, iota को क्या लिखते हैं, J। और देखिए यहाँ पे वी सी निगेटिव है तो माइनस वी सी ये आएगा, क्योंकि वी सी निगेटिव एक्सेस में जा रहा है। तो कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी के रूप में आप इसको ऐसा लिख सकते हैं। फिलहाल इसकी ज़रूरत उतनी ज़्यादा नहीं है। अब आइए पाइथागोरस थ्योरम लगा दीजिए। तो पाइथागोरस थ्योरम से आएगा v का square equal to V R का स्क्वायर प्लस वी सी का स्क्वायर। तो we square कितना होता है, आई इंटू जेड का whole square equal to I into R का square plus I into X C का होल स्क्वायर। ओके, then क्या करिए, यहाँ से आई स्क्वायर कॉमन ले लीजिए। तो आई स्क्वायर कॉमन लेने पर आएगा आई स्क्वायर जेड स्क्वायर, यहाँ से I square R square plus I square आने के बाद यहाँ पे आएगा X C square. I square common लेकर के तीनों से काट दीजिए। फाइनली आपके पास आ चुका है Z square equals to R square plus X C square. So Z equals to under root of R square plus X C square. बच्चों ये आ चुकी है आपकी दिए गए सर्किट की प्रतिबाधा।
ये है आपकी दिए गए सर्किट की प्रतिबाधा। अब बात करते हैं इसका एंगल ऑफ फेज। देखिए परिणामी वोल्टेज कितना आया है, परिणामी वोल्टेज आपके पास इतना आया है, वी स्क्वायर इक्वल टू, ये आपका परिणामी वोल्टेज है। <clears throat> ओके, ये परिणामी वोल्टेज आपके पास इतना आ चुका है, नेट वोल्टेज, और ये आपकी है प्रतिबाधा। अब इसके बाद हम निकालते हैं कला कोण, एंगल ऑफ फेज। तो देखिए यहाँ पर एंगल ऑफ फेज कौन सा एंगल बनेगा, ये ये क्या है, ये करंट है आपकी, और ये क्या है, ये आपका नेट वोल्टेज है, मतलब फाइनल जो एक्टिंग वोल्टेज आया है वो ये है। तो ये आपका यहाँ पे आएगा एंगल ऑफ फेज। तो आइए एंगल ऑफ फेज निकाल लेते हैं। देखिए एंगल ऑफ फेज कितना निकलेगा, tan phi is equal to perpendicular. देखिए परपेंडिकुलर यहाँ पे कितना बनेगा, ये वी सी है तो ये भी कितना बनेगा V C, but negative direction बनेगा। तो tan phi equal to minus V C upon V R, V R लंब बटे आधार, तो वी सी बन गया लंब और ये बन गया आधार। So tan phi is equal to minus V C को मैं लिख सकता हूँ minus I into X C, और ये हो गया आई इंटू are, आई से आई कैंसिल हो गया भाई, तो tan phi is equal to minus X C upon R, so phi equal to tan inverse minus X C upon R. Okay, ये आपका आ गया एंगल ऑफ फेज। और आप इसमें देखिए जो परिणामी वोल्टेज है वो करंट से पश्चगामी है। कैसा है, पश्चगामी, तभी आपके पास निगेटिव एंगल आ रहा है। मतलब जो वोल्टेज आएगा इसमें वो करंट से नीचे ही आएगा। और क्यों ना हो, क्योंकि भाई लगा हुआ है कैपेसिटर, और कैपेसिटर में कौन आगे होता है, करंट आगे होती है। तो मैं कैसे याद करता हूं, मैं इस तरीके से याद करता हूं, सी फॉर कैपेसिटर और कैपेसिटर सी फॉर करंट। मतलब करंट में, कैपेसिटर में कौन अग्रगामी होगा, कैपेसिटर में करंट अग्रगामी होगी। क्लियर हो गया। अब कैपेसिटर में करंट अग्रगामी है तो कॉइल में वोल्टेज अग्रगामी हो जाएगा। इस तरीके से अपन ने याद कर लिया। तो लियो भाई आपके पास आ चुका है रेजिस्टेंस, इंपिडेंस आ चुका है, प्रतिबाधा आ चुकी है, आपके पास फाइनल एंगल ऑफ फेज आ चुका है। अब मैं वोल्टेज का समीकरण लिख दूं तो वोल्टेज का समीकरण क्या होगा, नेट वोल्टेज, इसको देख के लिख देता हूं नेट वोल्टेज का समीकरण V equal to V zero sine omega T minus phi. जो नेट वोल्टेज है वो करंट के फेज से कितना कम है, फाई कम है, तो V equal to V zero sine omega T minus phi. Exam में क्या आता है, एग्जाम में आता है आपको इंपिडेंस निकालने को, ये चीज। तो इसको जल्दी से नोट कर लीजिए एक बार, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये।
देखो ये पिछले बार भी हुई थी, बट पिछले बार मैंने उसको लिखी नहीं थी। आप देखो यहाँ पे ये कॉम्प्लेक्स नंबर की आपको फीलिंग दे रहा है। जैसे आपने कॉम्प्लेक्स नंबर में पढ़ा था कि कोई कॉम्प्लेक्स नंबर जेड होता है, ये जेड होता है और जेड जो होता है दो पार्ट से मिलके बना होता है, एक्स से आयोटा वाई से। ये एक्स होता है और ये वाई होता है। तो आप लिखते थे Z equal to X plus iota Y. तो इसी तरीके से यहाँ पे नेट वोल्टेज क्या निकल रहा है, V। V equal to कौन सा voltage, V R plus iota, और कौन सा वोल्टेज, वी सी। अब वी सी भाई साहब नीचे है तो आपको माइनस वी सी लेना पड़ेगा। बस ये बताना चाह रहा हूं मैं कॉम्प्लेक्स की फॉर्म में, ठीक है ना।
Yes yes sir.
और ऊपर भी देखोगे तो यहाँ पे जो इंडक्टर वाला कॉम्प्लेक्स था उसमें भी बनेगा अपने पास में। यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ बनेगा V equal to V R plus iota V L, V L, ये बन गया। डन।
यस सर, स्क्रीनशॉट हो गया, लिख लें।
हम्म, ओके। सबसे इंपॉर्टेंट सर्किट है, अब हेडिंग डालिए L C R series circuit या आर एल सी श्रेणी परिपथ। तो दोस्तों इसमें क्या करिए, आप इसमें आर ले लीजिए, ये एग्जाम में पक्के से आएगा, एल ले लीजिए और ये सी ले लीजिए। ये फेवरेट क्वेश्चन है, चॉइस है, ये टीचर्स चॉइस है ये। तो और आपके बाद में यहाँ पर एक ऑल्टरनेटिंग सप्लाई हमेशा की तरह V equal to V naught sine omega T, ये एक सप्लाई लगा दी है। इसके जवाब में ये करंट डेवलप हो गई है और करंट जब इन तीनों रास्तों से जाएगी तो कुछ ना कुछ करंट अपनी विभव को पतित करेगी। तो इसके ऊपर पतित होने वाला जो विभव आएगा, कितना आएगा भाई साहब, इसके ऊपर आने वाला विभव V R equal to I into R. इसके ऊपर कितना आएगा, V L equal to I into X L, और इसके ऊपर आएगा V C equal to I into X C. अब ज़बरदस्त फेजर रिलेशनशिप यहाँ पर सामने आएगी आपके सामने, क्योंकि फेजर का आपको इस्तेमाल यहाँ पर ज़बरदस्त करना है। अगर आपको फेजर का इस्तेमाल करना आता है तो ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगा। देखिए तीनों परिपथ में से करंट बिल्कुल बराबर बराबर जा रही, इससे भी आई, इससे भी आई, इससे भी आई, तो आप करंट को as a fundamental quantity use कर लिया आपने, यहाँ पे आपने करंट ले ली है, यस I. अब आपको पता है कि जो we are होता है रजिस्टिव वोल्टेज, वो हमेशा करंट के सेम फेज में आता है। तो मान लेता हूं मैं कि करंट के सेम फेज में we are की लंबाई यहाँ तक है, कहीं भी मान लीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपको पता है कि जो वी एल होता है वो करंट से लीड करता है, एल फॉर लीड।
है ना, एल फॉर लीड, ओके। और तो यहाँ पे जो करंट जो है, तो यहाँ पे जो वोल्टेज होता है वो लीड करता है किसका, इंडक्टर का। तो इंडक्टर का वोल्टेज मैंने यहाँ पर मान लीजिए लीड करता हुआ वी एल, <clears throat> ठीक। और आपको पता है जो कैपेसिटर का वोल्टेज होता है, सी फॉर करंट, तो कैपेसिटर में करंट लीड करती है और वोल्टेज लैग करता है, तो कैपेसिटर का वोल्टेज पीछे होता है। तो आप इसको क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा पीछे बना लीजिए इतने अमाउंट का, यस वी सी। अब अभी आप यहाँ ये मान करके चलिए, देखिए यहाँ पर आप ये मान करके चलिए कि वी एल इक्वल टू होता है I x L और वी सी इक्वल टू होता है कितना, आई इंटू एक्स सी। तो अगर आपके पास एक्स एल की वैल्यू एक्स सी से ज़्यादा होगी, अगर एक्स एल मतलब इसका प्रेरण का प्रतिघात प्रति, और अगर कैपेसिटर के प्रतिघात से ज़्यादा है तो वी एल का मान ज़्यादा होगा, वी सी का मान कम होगा। मतलब वी एल अमाउंट में ज़्यादा है और वी सी अमाउंट में कम है। तो सदिश का नियम कहता है कि अगर इसको थोड़ा और ऊपर बना लो, लो अब ये देखिए, ये आपके पास वी एल आ गया, वी सी आ गया। अब सदिश रूप से आप इसको सोचें कि यदि एक बल पाँच न्यूटन का ऊपर लग रहा है और पाँच न्यूटन के बल के ऊपर के विरोध में दो न्यूटन का बल अगर नीचे लग रहा है, तो इसका मैं आपसे बोलूँगा परिणामी निकालो, तो आप बहुत ही आसानी से कह देंगे कि सर इसका परिणामी आएगा तीन न्यूटन ऊपर की ओर। बोलो बच्चों, बोलोगे कि नहीं बोलोगे?
Yes sir.
हाँ, इसी तरीके से वी एल वेक्टर ऊपर की तरफ है और वी सी वेक्टर नीचे की तरफ है, तो इसका परिणामी आपके पास आएगा V L minus V C, क्योंकि वी एल मजबूत है यहाँ तक है और वी सी यहाँ तक है, छोटा है, तो इसको पलट देंगे तो आपके पास जो नेट परिणामी बनेगा वो बनेगा वी एल माइनस वी सी।
Yes sir.
मान लीजिए वो यहाँ तक जा रहा है, ये V L minus V C है। अब चलिए V L minus V C को लेकर के एक हम समांतर चतुर्भुज बनाते हैं आर के साथ, ये बन गया, ये हमारा रिजल्टेंट डायग्राम बनने वाला है। अब हमारे पास रिजल्टेंट वोल्टेज यानी परिणामी वोल्टेज आने वाला है, तो ये हमारे पास परिणामी वोल्टेज आ गया, इसको हमने ज्वाइन कर दिया डायगोनल से, तो ये हमारे पास आ गया परिणामी वोल्टेज जिसका नाम है V। अब देखिए पाइथागोरस थ्योरम यदि इस पे मैं लगा दूँ तो मैं कह सकता हूँ कि V का स्क्वायर इक्वल टू एक्सेस में वी आर स्क्वायर है और plus V L minus V C का होल स्क्वायर। अब मैं यदि इसको ओपन करता हूँ तो किस तरीके से बनेगा, देखिए we square होता है आई स्क्वायर आर स्क्वायर नहीं लिखेंगे क्योंकि तीन सर्किट है, तो I Z का होल स्क्वायर बनेगा, ये बनेगा I R का होल स्क्वायर <clears throat> और ये बन जाएगा I XL minus I X C का होल स्क्वायर। यहाँ से आई स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, जेड स्क्वायर आ जाएगा। यहाँ से आई स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, आर स्क्वायर छोड़ देगा। यहाँ से आई स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, ये बन जाएगा एक्सएल माइनस एक्स सी का whole square. I square I square I square cancel कर दीजिए। ये आपके पास जेड स्क्वायर इक्वल टू आ गया R square plus XL minus X C का होल स्क्वायर। बहुत बढ़िया। तो अब आपके पास में जेड यानी कि जो शुद्ध प्रतिबाधा सर्किट का नेट परिणामी प्रतिबाधा जो आ रही है, ये आ रही है R square plus XL minus X C का होल स्क्वायर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये पक्का एग्जाम में आता है, श्योर एकदम। तो ये आ चुकी है शुद्ध प्रतिबाधा। अब चलिए एंगल ऑफ फेज निकालते हैं। फेज कला कोण क्या होगा, तो कला कोण देखिए हमारी जो शुद्ध वोल्टेज जा रही है वो ये जा रही है और शुद्ध करंट हमारी ये है, तो इनके बीच का जो कोण निकलता है ये परिणामी कला कोण कहलाता है। तो मैं यहाँ निकाल देता हूँ, तो tan phi is equal to perpendicular upon base, लंब बटे आधार। ये देखिए इसके लिए लंब ये बनेगा V L minus V C और आधार बनेगा V R. So tan phi equal to V L minus V C upon V R. Tan phi equal to V को यदि आप कॉमन ले लें तो सॉरी आप वी एल को क्या लिख सकते हैं, आई इंटू एक्स एल, और इसको लिख सकते हैं आप I into X C upon I into R. So tan phi is equal to I common लेने के बाद X L minus X C upon I R. Finally आपने आई से आई कैंसिल कर दिया तो आपके पास एंगल ऑफ फेज आ जाएगा XL minus X C upon R, ये है। ओके, और आप क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर जो फाइनल वोल्टेज आ रहा है वो करंट से लीड कर रहा है। करंट से क्यों लीड ना करे, क्योंकि इंडक्टर कॉइल यहाँ पे मजबूत थी और कैपेसिटर यहाँ पे कमज़ोर था, तो मजबूत में से कमज़ोर भिड़ेगा तो मजबूत ही जीतेगा। तो मतलब वोल्टेज जो है इंडक्टर के पक्ष में गया है और लीड कर रहा है किससे, करंट से फाई एंगल पे। तो जो परिणामी वोल्टेज आप लिख सकते हैं वो लिख सकते हैं V equal to V dash, परिणामी वोल्टेज को वी नेट लिख लें, V equal to V zero sine omega T. Sine के फेज से कितना आगे है, फाई आगे है, और इस फेज को ओमेगा टी लिखना मत भूलिएगा, ये ओमेगा टी है एंगल। बोलो क्लियर है?
Yes sir.
हाँ, तो ये हो गया आपका एल सी आर सर्किट। इसमें इतनी ही बातें पूछी जाती हैं जिसमें सबसे ज़्यादा आपसे पूछा जाता है कि आपको बताना पड़ता है कि नेट इसकी प्रतिबाधा क्या होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है प्रतिबाधा दोस्तों, बहुत ज़्यादा आती है एग्जाम में, नोट कर लीजिए। अब देखिए इसमें एक कंडीशन बनती है, आरएलसी सर्किट जो होता है, आरएलसी सर्किट में एक बहुत बढ़िया सिचुएशन आया करती है। अगर आप इसके इंपिडेंस को देखें, आरएलसी सर्किट के इंपिडेंस को देखते हैं तो आरएलसी सर्किट का इंपिडेंस आ रहा है R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। तो ये टर्म जो है आपस में किस में हो रहे हैं, माइनस में हो रहे हैं। तो अगर मैं कहूं कि आपको अगर यदि इस सर्किट में देखा जाए, यदि मैं धारा का मान पूछूँ आई ज़ीरो, तो आप जानते हैं धारा का शिखर मान होगा I zero equal to V zero upon Z. क्यों नहीं होगा? क्योंकि धारा बराबर होती है वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस, तो धारा का शिखर मान कितना होता है आई जीरो और वोल्टेज का शिखर मान वी जीरो अपॉन जेड। अब अगर आप कहें कि आपको करंट का मान मैक्सिमम चाहिए है तो करंट का मान अधिकतम तब होगा जब इसका मान न्यूनतम होगा, किसका, जेड का। तो जेड का मान न्यूनतम आपको करना है। तो जेड फिलहाल आपके पास यहाँ पे कितना दिया है, जेड आपके पास दिया है R square plus XL minus X C का होल स्क्वायर, और आप चाहते हैं कि जेड को आप न्यूनतम करें, तो देखिए इससे तो उम्मीद मत करो आर से, क्योंकि ये तो फिक्स है। हाँ, ये दोनों माइनस हो रहे हैं और दुनिया में दो चीज़ें अगर माइनस हो रही हैं तो लड़ते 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 दोनों अगर एक दूसरे को कैंसिल कर दें तो वो न्यूनतम हो जाएगा। तो आप समझ रहे हैं कि XL minus X C square का न्यूनतम मान कितना होगा, जीरो। ओके, मतलब धारा के अधिकतम होने के लिए जेड का मिनिमम होना चाहिए, एंड फॉर जेड मिनिमम, अगर जेड मिनिमम है तो ये तो जीरो हो नहीं सकता है, ये जीरो हो जाए काश, तो एक्सएल माइनस एक्स सी का होल स्क्वायर आप अगर जीरो हो जाओ तो कह रहा मैं तो स्क्वायर है तो भैया अंदर का चीज़ जीरो होगा तभी मैं जीरो होऊँगा, तो XL minus X C equal to zero मतलब XL equal to X C. Yes, अगर XL equal to X C हो जाए तो आइए देखते हैं क्या होगा। एक्सएल कितना होता है भाई साहब, एक्सएल होता है ओमेगा इंटू एल, और एक्सी कितना होता है one upon omega C. So इसको ऊपर ले जाइए, ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया one upon L C. So omega equal to one upon under root L C and omega equal to होता है two pi F equal to one upon under root L C. So F equals to, F equals to, F equal to one upon two pi under root L C. तो ये वो फ्रिक्वेंसी है जिस पर आपने देखा था जब मैंने आपको डायग्राम बनाया था कि एक्सएल जो है इस तरीके से बढ़ता है फ्रिक्वेंसी के साथ और एक्सी इस तरीके से घटता है फ्रिक्वेंसी के साथ। तो ये वो फ्रिक्वेंसी है जहां पर ये दोनों लड़ मरे, दोनों बराबर हो गए। और दोनों बराबर होने का फायदा ये हो गया एलसीआर सर्किट में कि जो जेड है दोनों बराबर होने पर R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर आ रहा था, जब ये दोनों बराबर हो गए तो जीरो हो गया, मतलब जेड बराबर कितना आ गया अंडर रूट आर का स्क्वायर मतलब आर। मतलब इस समय सर्किट का इंपिडेंस प्रतिबाधा सबसे कम है, तो जेड की सबसे मिनिमम वैल्यू कितनी होगी आर।
इस समय इंपिडेंस सबसे कम है और इंपिडेंस कम होने पर formula I equal to V zero upon Z से जब Z minimum होगा तो I क्या होगी, मैक्सिमम होगी। तो Z का मान कम हो जाने से सर्किट में करंट का मान एकदम से बहुत बढ़ जाता है और इसको हम बोलते हैं अनुनाद की स्थिति। और ये आवृत्ति जो कहलाती है F equal to one upon two pi under root L C, इस आवृत्ति को हम बोलते हैं अनुनादी आवृत्ति। अनुनादी आवृत्ति को इंग्लिश में बोलते हैं रेजोनेटिंग फ्रिक्वेंसी, इसलिए इसको हम बोलते हैं आर। तो ये कहलाती है आपकी अनुनादी आवृत्ति, वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, अनुनादी आवृत्ति वह आवृत्ति है एलसीआर सर्किट की जिस पर धारा का मान अधिकतम होता है और इस पर धारा का मान कितना होता है, I zero equal to V zero upon R. Yes, मतलब सर्किट का इंपिडेंस कितना हो चुका है, आर हो चुका है। सर्किट का इंपिडेंस कितना हो चुका है, आर, मतलब Z equal to are हो चुका है। भले कॉइल लगी हुई है, भले ही कैपेसिटर लगा है, मतलब जो सर्किट होगा वो किसके जैसे बिहेव करेगा, शुद्ध प्रेरकीय, नहीं नहीं, शुद्ध क्या बोलते हैं इसको, प्रतिरोधीय परिपथ, शुद्ध प्रतिरोधीय परिपथ के जैसे बिहेव करेगा, ठीक है ना, शुद्ध प्रतिरोधीय परिपथ के जैसे बिहेव करेगा आर। जे ये अपने पास जो एलसीआर सर्किट है शुद्ध प्रतिरोधीय परिपथ के समान बिहेव करेगा। डन। तो ये हो गई आपके पास में रेजोनेटिंग फ्रिक्वेंसी, बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए इसको देख लेते हैं, यहाँ पे कहीं ना कहीं जरूर दी होगी ये, तो इसको देख लेते हैं। तो ये देखिए वो प्रश्न है, परीक्षा बोध में दिया गया है, क्या क्या दिया गया है, क्या देखो क्या एग्जाम में आता है, देख लो। एलसीआर परिपथ का वर्णन करते हुए निम्न बिंदुओं पर आधार पर कीजिए। भैया विद्युत परिपथ बना लिया, ये तो बहुत आसान काम है। फेजर आरेख भी बना लिया, परिणामी वोल्टेज भी निकाल दिया, प्रतिबाधा भी निकाल दी, कालांतर भी निकाल दिया, बच्चों सब कुछ निकाल दिया। अगला क्वेश्चन देखो, अनुनादी परिपथ क्या है? यदि एक प्रत्यावर्ती परिपथ में एल प्रेरकत्व सी धारता आर प्रतिरोध प्रत्यावर्ती विभव स्रोत से श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हो तो निम्न की गणना करो। परिणामी विभवांतर निकालेंगे, प्रतिबाधा निकाल दी, कालांतर निकाल दिया, अनुनादी आवृत्ति भी निकाल दी। 2018 का क्वेश्चन है और भाई साहब 2023 में भी आएगा, लिख लो। चलो भाई तो देख लेते हैं। ये भाई साहब अनुनादी विद्युत परिपथ में देख लीजिए, ये जब श्रेणी एल सी परिपथ में या एल सी आर परिपथ में प्रतिबाधा का मान न्यूनतम होता है। लो मैंने बताया ना, जेड का मान क्या होता है, न्यूनतम होता है, तो परिपथ में बहने वाली धारा का मान अधिकतम होता है। याद करो I naught equal to V naught by Z, तो जेड अगर मिनिमम होगा तो धारा मैक्सिमम होगी। इस घटना को अनुनाद कहते हैं। इस स्थिति में प्रत्यावर्ती विद्युत वाहक बल की आवृत्ति को अनुनादी आवृत्ति कहते हैं। यह परिपथ अनुनादी विद्युत परिपथ कहलाता है। आइए विभवांतर देखते हैं। तो वही तीन पॉइंट वी एल मिलेगा, I X L, I X C, I R, और तीनों को कला कोण बना करके ऐड कर दो। लियो भाई साहब, तो मैंने जो बताया था कि वी का square equal to V L minus V C का होल स्क्वायर। <clears throat> कहाँ बनाया भाई, कला कोण गायब कर दिया क्या? बिना कला कोण के बच्चे कैसे समझेंगे। ये नीचे बना रखा भाई साहब, ये देखो करंट की फेजर में वी आर हम साथ साथ हैं, वी एल हम तुमसे पाई बाई टू ऊंचे हैं और वी सी भैया हम तो नीचे हैं। तो यहाँ पर नेट वोल्टेज कट गया V L minus V C, यहाँ कट गया वी आर, ये आपका परिणामी वोल्टेज आ चुका है। तो परिणामी वोल्टेज आ गया अपने पास में, ये आ गया परिणामी वोल्टेज, निकाल दिया। फिर प्रतिबाधा का व्यंजक निकाला अपन ने भाई साहब, प्रतिबाधा का व्यंजक देखिए Z equal to R square X L minus X C का होल स्क्वायर, ये निकाल दिया। आप चाहो तो एक्सएल की जगह omega L one minus omega C रख सकते हो। चलो टेन फेजर डायग्राम फिर अभी निकाला नहीं था मैंने, निकाल देता हूँ फेजर डायग्राम, शायद निकाल दिया था। So tan phasor diagram equal to लंब बटे आधार, तो भैया लंब कितना है V L minus V C ये है, और बटे आधार कितना है आर। ओके, सो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर देता हूँ मैं अपने तरीके से। <clears throat> Yes, so tan phi equal to V L minus V C upon V R. So यहाँ से आप देखिए I X L minus I X C upon I into R, I से आई कॉमन लेकर के काट दीजिए, क्या आ जाएगा tan phi equal to X L minus X C upon R. और यहाँ पर भाई साहब ने वैल्यू रख दी है टेन फाई की जगह, फाई इधर जाएगा तो इन्वर्स में आ जाएगा और इन्वर्स में omega L minus one upon omega C upon R. अब धारा का समीकरण देखिए, देखो धारा का समीकरण ये ज़्यादा अच्छा तरीका दिया है, ये बेहतर तरीका है। जो आपने वोल्टेज लिया था वो क्या था, V equal to V zero sine omega T, ये था। और जो आपकी करंट जा रही है वो नेट वोल्टेज से कहाँ जा रही है, फाई एंगल नीचे जा रही है। तो करंट का समीकरण निकलेगा V equal, sorry, I equal to I zero sine omega T minus phi. तो आप करंट का भी समीकरण लिख सकते हो। ये हो गया करंट, और करंट मैंने आपको बता दी अधिकतम करंट कितनी होगी, I naught equal to V naught by Z, Z की वैल्यू आप निकाल चुके हो।
Yes, so V naught upon, बार बार ओमेगा के टर्म में लिख देता है। अब अनुनादी आवृत्ति का व्यंजक है, ये भी मैंने आपको निकलवा दिया, F equal to two pi under root L C, one upon two pi under root L C. इसका उपयोग क्या होता है? इसका उपयोग होता है रेडियो रिसीवर को ट्यून करने में। जब आप कभी एफएम वगैरह चलाए हो तो एफएम में एक नॉब लगी रहती है जो स्टेशन बदलने के लिए काम में आती है। पुराने वाले एफएम उनमें नॉब लगी रहती रही है, जैसे टीवी में घुमाते रहे साउंड का बटन, वैसे इसमें नॉब लगी रहती रही है। तो एक पर्टिकुलर स्टेशन पे आकर के आपका रेडियो तेज बजने लगता था। तो उस आवृत्ति को जिसको आप ट्यून करते थे उस आवृत्ति को बोलते थे अनुनादी आवृत्ति। बोलो क्लियर हो गया?
Yes sir.
Yes sir.
हाँ, तो ये पूरा एलसीआर सर्किट बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर में मेन सबसे ज़्यादा आया हुआ क्वेश्चन यही है और अब आप इसको जो है कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है। अब इसके बाद आता है ट्रांसफार्मर। अब इसके बाद हम कवर करते हैं ट्रांसफार्मर क्या हुआ करता है। चलिए, तो अगला टॉपिक जैसा हमने कहा, अब हम पढ़ने जा रहे हैं ट्रांसफार्मर। तो ट्रांसफार्मर को हिंदी में भी ट्रांसफार्मर ही बोलते हैं। तो ट्रांसफार्मर का मतलब देखिए, ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर मतलब एक किसी चीज को दूर भेजना, ट्रांसफर करना। तो भैया किस चीज को दूर भेजना? जो ट्रांसफार्मर होता है यह विद्युत शक्ति को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजता है। विद्युत शक्ति को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजता है, से दूसरे स्थान तक भेजता है, ठीक है ना। विद्युत शक्ति को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजता है। अब आप <clears throat> क्या होता है कि विद्युत शक्ति एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए कुछ विधियों के द्वारा भेजी जाती है। बच्चों जैसे एक चीज़ ये समझो कि आपको कोई वोल्टेज भेजना है, आपको मान लो कोई, जैसे हमारे यहाँ बिजली आ रही है, हमारे कटनी स्टेशन में बिजली आ रही है, और ये कटनी स्टेशन में एमपी में जो बिजली आ रही है ये छत्तीसगढ़ में एक जगह है कोरबा, वहाँ पे ये बिजली बन रही है, तो वहाँ से ये बिजली भेजी जाती है। आपके घरों में जो वोल्टेज इस्तेमाल हो रहा है वो 220 वोल्ट है, और यहाँ से जो बिजली का प्रोडक्शन हो रहा है वो कुछ हो रहा होगा 2000 वोल्ट, 3000 वोल्ट। उसके बाद ये बिजली आपको देखा होगा गांव वगैरह में टावर्स वगैरह लगा करते हैं खेतों के ऊपर, और हाई टेंशन लाइन के फॉर्म में ये बिजली आपके घर तक फाइनली आती है। तो इतना आसान नहीं है कि सीधे यहाँ से एक तार डाल दिया जाए और आपके घर में दे दिया जाए और बिजली आ जाए। अगर आप जानते हैं कि यहाँ से डायरेक्टली बिजली भेजेंगे तो ये पूरा का पूरा सिग्नल जो होगा ये लॉस हो जाएगा। मतलब जब चलेगा तो बहुत ज़्यादा वोल्टेज का रहेगा और फिर उसके बाद ये आते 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 मर जाएगा बिल्कुल सिग्नल। तो क्या करते हैं कि हम इस सिग्नल को भेजने के लिए या तो वोल्टेज को बहुत हाई करके भेजते हैं तो अगर वोल्टेज हाई रहता है तो वोल्टेज आते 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 डेड नहीं हो जाता है, समझ गए ना। मतलब जब आप किसी सप्लाई को भेजते हो तो आपको क्या भेजना पड़ता है, उसको स्टेप अप करके। तो एक प्रकार का ट्रांसफार्मर होता है जिसको हम बोलते हैं उच्चाई transformer, that is called in English step up transformer, जो क्या करता है, जो वोल्टेज को बढ़ा देता है। जैसे मान लो सर्विस स्टेशन में डेवलपमेंट हुई कितने की, 220 वोल्ट की सप्लाई डेवलप हुई है, तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर इसको इस बड़ा करके कितना कर देगा, 22,000 वोल्ट का कर देगा। ओके, 22,000 वोल्ट का कर देगा, ये कर देगा, इतना बड़ा कर देगा इसको, और जिससे कि ये जो वोल्टेज है बहुत हाई होता है और ये बहुत दूर तक हाई वोल्टेज को आप ट्रांसमिट कर सकते हो और वोल्टेज सुरक्षित तरीके से एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंच जाएगा। डन। ये काम है ट्रांसफार्मर का, विद्युत शक्ति को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजना। अब आइए देखते हैं विद्युत शक्ति, शक्ति का फॉर्मूला क्या होता है। विद्युत शक्ति का फॉर्मूला, विद्युत शक्ति मतलब P, विद्युत शक्ति P, P, और आप जानते हैं P का मान कितना होता है, V into I, P का मान होता है V into I। तो ये आपके पास में एक ट्रांसफार्मर है सपोज, और इस ट्रांसफार्मर के इनपुट पे आपने इनपुट विद्युत शक्ति लगाई P1 और आउटपुट विद्युत शक्ति आपको मिली दूसरे जगह पर कितनी, P2। एक जगह आपने P1 लगाई है और दूसरे पोर्ट पर आपको शक्ति कितनी मिल रही, P2 मिल रही है। तो अगर आप आदर्श अवस्था मान करके चलें, ट्रांसफार्मर की आदर्श अवस्था जो कि कभी होती नहीं है, तो आदर्श अवस्था ट्रांसफार्मर का कंसेप्ट ये कहता है कि P1 equal to P2, मतलब V1 I1 equal to V2 I2, मतलब input power equal to output power, निर्गत शक्ति इक्वल टू निवेशी शक्ति। किसका सिद्धांत है ये? आदर्श ट्रांसफार्मर का, कि जितनी निर्गत शक्ति दोगे उतनी आपकी, सॉरी, जितनी निवेशी शक्ति दोगे उतनी निर्गत शक्ति। ये होती निवेशी शक्ति, इनपुट पावर और आउटपुट पावर मतलब निर्गत शक्ति। तो P1 equal to P two, so V one I one equal to V two I two. अब यहाँ से देखो, अगर आप इसको डिवाइड कर दो, so V one upon V two equal to I two upon I one, दिख रहा है, या V two upon V one equal to I one upon I two. तो बच्चों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंडा आपके लिए आ चुका है यहाँ पे डेवलप हो गए कि V inversely proportional to I. Yes, V inversely proportional to I. इनको सरल शब्दों में मैं ये कहूँगा कि जब सप्लाई आपको भेजी जाती है स्टेशन से तो उस समय वोल्टेज बहुत हाई होता है, तो मतलब सप्लाई को आपको स्टेप अप करके भेजा जाता है। तो वोल्टेज बहुत हाई होता है तो करंट क्या होती है, बहुत कम, करंट बहुत कम होती है। बट जब आप अपने घरों में इसको लेते हो, स्टेप डाउन करते हो, ओके, तो आप वोल्टेज लेते हो कम और करंट लेते हो ज़्यादा। तो दो चीज़ें होती हैं ट्रांसफार्मर में। ट्रांसफार्मर के इनपुट में अगर आप, मतलब कहीं ऐसा नहीं कि इनपुट में वोल्टेज हाई लोगे, जो भी जैसा भी करोगे, बस वोल्टेज और करंट में उल्टी रिलेशनशिप चलेगी कि वोल्टेज ज़्यादा रहेगा तो करंट कम रहेगी और वोल्टेज कम रहेगा तो करंट ज़्यादा रहेगी। क्यों? क्योंकि फॉर्मूला लगता है P इक्वल टू कांस्टेंट और P मतलब V into I equal to constant. ठीक है, बोलो क्लियर हुआ बच्चों?
Yes sir.
Yes sir.
Chhatrapal जोर से बोलो, आवाज नहीं आ रही है।
Yes sir.
Shri तुम्हें समझ में आया नहीं आया?
Yes sir.
हम्म, देखो एग्जाम्पल देखो, मान लो कोई ट्रांसफार्मर 24 वाट की पावर लेता है तो बदले में भी 24 वाट उसको देना चाहिए, आइडियल ट्रांसफार्मर, आदर्श ट्रांसफार्मर। तो देखो कैसे करेगा। अब P इक्वल टू कितना होता है, V I, V I equal to कितना हो गया 24। तो हो सकता है वोल्टेज जिस समय 24, करंट उस समय 1, वोल्टेज 12 करंट 2, वोल्टेज 8 करंट 3, वोल्टेज 6 करंट 4, वोल्टेज 4 करंट 6। देखो मजे की बात, वोल्टेज घट रहा है, ये घट रहा है और करंट बढ़ रही है, बट पावर सेम रहेगी बच्चों। ये है ट्रांसफार्मर का सिद्धांत। इस तरीके सिद्धांत नहीं कहो, ट्रांसफर ट्रांसफार्मर इस तरीके से वर्क करता है। तो अभी तक के लिए आपने मेन फार्मूला क्या पढ़ा, V one upon V two equals to I two upon I one. ये ट्रांसफार्मर का आपने एक फार्मूला पढ़ लिया है। अब ट्रांसफार्मर का सिद्धांत हम आपको समझाते हैं कि ट्रांसफार्मर का सिद्धांत क्या है, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पे कार्य करता है। तो ट्रांसफार्मर कार्य करता है अन्योन प्रेरण के सिद्धांत पे। ट्रांसफार्मर काम करता है अन्योन प्रेरण के सिद्धांत पे। आइए देखते हैं बच्चों, ये आपके पास में एक ट्रांसफार्मर है, ये आपके पास प्राथमिक कुंडली है जिसमें कितने फेरे हैं एन वन, और दूसरी कुंडली ये है, बहुत घनी कुंडली है जिसमें फेरे हैं कितने एन टू। अब आप जानते हैं कि विद्युत चुम्बकीय प्रेरण में आपने पढ़ा है कि E is equal to होता है N D phi by D T. E is equal to N D phi by D T, मतलब प्रेरित विद्युत वाहक बल इक्वल टू होता है N D phi by D T. अब यहाँ पे दो प्रेरित विद्युत वाहक बल होंगे, एक आपके पास होगा ई वन और एक आपके पास ई टू, और जो फ्लक्स यहाँ का होगा वही फ्लक्स द्वितीयक कुंडली में भी बधित होगा, मतलब प्राथमिक कुंडली का फ्लक्स ही जाके द्वितीयक कुंडली में जाएगा।
क्यों क्यों जाएगा? क्योंकि ये कोर लगा हुआ है, सॉफ्ट आयरन का मटेरियल लगा हुआ है और सॉफ्ट आयरन की चुंबकशीलता बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए ये माना जाता है कि बिल्कुल भी फ्लक्स बर्बाद नहीं होगा। तो आदर्श स्थिति की बात की जाए तो आदर्श स्थिति में E1 कितना हो जाएगा? E1 बराबर N N one D phi by D T. इसी को E1 बोलते हैं, इसी को V1 बोलते हैं। और दूसरा वोल्टेज जो यहाँ पे मिलेगा, निर्गत वोल्टेज V2, जिसको E2 बोलते हैं, इक्वल टू कितना हो जाएगा? N two D phi by D T. अब यदि आप V2 में V1 का भाग दे दें तो देखिए V2 by we one कहो या E2 by E one कहो, क्या आएगा? N two D phi by D T divided by N one D phi by D T. D phi by D T से D phi by D T cancel हो चुका है, तो क्या बन चुका हमारे पास? V two upon V one equal to E two upon E one equal to N two upon N one. साफ दिख रहा है कि V जो है N के प्रोपोर्शनल होगा, मतलब जिस तरफ फेरों की संख्या ज़्यादा होगी उधर का वोल्टेज ज़्यादा होगा, क्योंकि फ्लक्स सेम है तो फेरों की संख्या बढ़ा करके आप वोल्टेज के मान को बढ़ा सकते हो। यही ट्रांसफार्मर का सिद्धांत होता है। तो देखिए क्या दो प्रकार के ट्रांसफार्मर बनेंगे। एक, अगर आपके पास प्राइमरी में फेरों की संख्या कम है और सेकेंडरी में फेरों की संख्या ज़्यादा है तो यहाँ पे N1 और यहाँ पे N2, N1 छोटा है, N2 बड़ा है, तो V1 voltage यहाँ पे जो आएगा वो बहुत छोटा होगा और V2 voltage बहुत बड़ा होगा, मतलब कम वोल्टेज लगा के आप बहुत बड़ा वोल्टेज प्राप्त कर लोगे। जैसे आपने यहाँ पे 20 वोल्ट लगाया और यहाँ पे कितना वोल्ट प्राप्त कर लिया, 220 वोल्ट या 200 वोल्ट। इसको बोलते हैं उच्चाई ट्रांसफार्मर, उसको बोलते हैं उच्चाई ट्रांसफार्मर। अब दूसरा केस देखते हैं, तो यहाँ पे क्या हो गया, V1 छोटा V2 बड़ा। दूसरा केस क्या है कि आपने यहाँ पे ट्रांसफार्मर में बड़ी कॉइल लगाई और यहाँ पे छोटी कॉइल लगाई, तो N1 यहाँ पे ज़्यादा है और N2 यहाँ पे कम है, तो आपको पता है कि N1 ज़्यादा होने पर V1 बड़ा हो जाएगा और V2 छोटा हो जाएगा। इसको बोलते हैं अपचायी ट्रांसफार्मर। अपचायी यानी कि स्टेप डाउन, क्योंकि वोल्टेज इनपुट में बड़ा रहेगा और आउटपुट में छोटा रहेगा। तो ये है बच्चों ट्रांसफार्मर का सिद्धांत। इस तरीके से ट्रांसफार्मर काम करता है। केवल फेरों की संख्या का कमाल है। क्यों कमाल है एक बार फिर से बता देता हूँ। ई का फॉर्मूला होता है N D phi by D T. N मतलब फेरों की संख्या गुणे फ्लक्स में बदलाव। अब फ्लक्स में बदलाव दोनों कॉइल में सेम होता है, इसकी वजह से पूरी जिम्मेदारी किस पे आ गई, एन पे, तो ई प्रोपोर्शनल टू एन। अब इस ट्रांसफार्मर का सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जिसको बोलते हैं परिणमन अनुपात, या ट्रांसफार्मर रेशियो। तो ये क्या होता है, इसको के से शो करते हैं और के कितना होता है V two upon V one. तो अभी मैंने आपको बताया V two upon V one बराबर E two upon E one equal to N two upon N one. परंतु वोल्टेज की करंट के साथ विपरीत रिलेशनशिप होती है तो क्या आएगा, I one upon I two. तो जो आपका न्यूमेरिकल बनेगा ट्रांसफार्मर का वो इसी से बनेगा। डन।
Yes sir.
Yes sir.
हाँ, तो अब आपको करना क्या है, अब आपके पास जो परीक्षा बोध मैंने बुक दे रखी है उससे पूरा ट्रांसफार्मर आप पढ़ लीजिए। ये देखिए, पहले प्राइमरी फिर इसके बाद सेकेंडरी, दोनों का भाग दे दिया। तो एन एस, एन एस मतलब N secondary upon N primary, that can be written as N two upon N one. ये आ गया भाग देने पर विद्युत वाहक बल। और इसके बाद देखिए मैंने करंट की भी रिलेशन डेवलप करा दी है और यहाँ पे बोला गया है देखिए चक्रों की संख्या के अनुधार पर आधार पर मैंने जो लिखाया N two upon N one equal to V two upon V one equal to I one upon I two, इसको बोलते हैं परिणामन अनुपात। चलिए तो ट्रांसफार्मर पूरा कर लीजिए, एक बार रीडिंग कर लीजिए, इसके बाद में अपन आगे करते हैं। जल्दी से रीडिंग लगाइए। चलिए तो अगला डेरिवेशन देखिए, pratyavarti dhara के लिए आपको निकालनी है औसत शक्ति। तो डेरिवेशन का नाम है कि pratyavarti dhara के लिए किसी कोई भी परिपथ आपके पास में है उसके लिए औसत शक्ति निकालिए। और उसका कई बार प्रूफ that ये करने को आ जाता है कि सिद्ध करो कि औसत शक्ति पी ए वी बराबर वोल्टेज की R M S value into current की R M S value, R M S मतलब वर्ग माध्य मूलवान, into cos of angle of phase. Yes, ये प्रूफ करने को आता है। चलिए देखिए करते हैं सॉल्व। किस तरीके से सॉल्व करेंगे, मान लेते हैं कि हमने किसी सर्किट में वोल्टेज लगाया है और वोल्टेज का इक्वेशन कितना है, V equal to V zero sine omega T. ये आपने किसी सर्किट में वोल्टेज फिट कर दिया है जिसका समीकरण बन गया V equal to V zero sine omega T. और voltage V equal to V zero sine omega T लगाने पर उस सर्किट में जो करंट प्रोड्यूस हो रही है वो मान लो I equal to I zero sine omega T minus phi plus phi minus phi इसलिए मान करके चलो क्योंकि आपके पास सारी परिस्थितियां बनी रहें। अगर आप इसको साइन ओमेगा टी मान करके चलोगे तो दिक्कत ये हो जाएगी कि केवल आपका सर्किट उस समय रजिस्टिव सर्किट के तौर पे ही मान्य होगा। क्यों? क्योंकि रजिस्टिव सर्किट में वोल्टेज और करंट सेम फेज में होते हैं, मिले सुर मेरा तुम्हारा, बाकी में सेम फेज में नहीं होते। तो हमने सारी परिस्थितियों को लेकर के चलने के लिए यहाँ पे क्या मान लिया, I zero sine omega T minus phi. अब जानते हैं कि जो तात्क्षणिक पावर हुआ करती है, तुरंत की पावर, तुरंत की शक्ति, पी इक्वल टू कितनी होती है, we into आई।
तो मल्टीप्लाई कर दिया आपने। V naught sine omega t, I naught sine omega t minus phi. बेटा we not I not को साथ में ले लो और ये क्या बनेगा? Sine omega t sine omega t minus phi. Okay, two का डिवाइड कर दो, टू का मल्टीप्लाई कर दो। तो टू का मल्टीप्लाई करते से ही एक फॉर्मूला होता है बच्चों, two sine A sine B. Yes, तो two sine A sine B का फॉर्मूला जो हुआ करता है उसमें होता है फॉर्मूला क्या बनता है, equal to cos of A minus B minus cos A plus B. ये होता है फॉर्मूला मैथ का, two sine A sine B equal to cos of A minus B minus cos A plus B. तो यहाँ पे देखो कॉस ए माइनस बी करोगे तो cos of omega t A है और माइनस बी करोगे तो माइनस का ओमेगा टी प्लस फाई हो जाएगा, ये माइनस साइन खुलेगा तो, और minus cos A plus B मतलब omega t plus omega t कितना हो जाएगा, ए है ओमेगा टी और बी है omega t minus phi, add कर दोगे तो कितना हो जाएगा टू ओमेगा टी माइनस का फाई। ये हो गया बच्चों। अब ओमेगा टी से ओमेगा टी कैंसिल हो गया, ये कितना बच गया cos phi minus cos two omega t और माइनस का फाई, ये बच गया। ये क्या चुका अपने पास में, और ये बैठा है one upon two V zero I zero, बाहर बैठा हुआ है। यहाँ तक हम आ चुके हैं। ये हमारे पास क्या निकली है, पावर। ये कौन सी पावर है, तात्क्षणिक पावर है। ओके, मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाई कर दिया आपने one upon two V zero I zero का, तो कितना हो गया one upon two V zero I zero cos phi minus one upon two V zero I zero multiply by cos two omega t minus phi. जी हाँ, अब आपको निकालना है, ये कौन सी पावर है, तात्क्षणिक पावर है। अब आपको निकालना है एक पूर्ण चक्र की पावर, एक पूरे चक्र की पावर। तो बेटा ये तो कांस्टेंट है, ये क्या है, कांस्टेंट है। और एक पूरे चक्र के लिए जो कॉस का मान होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। तो ये कॉस का फलन है, तो कॉस के फलन का पूर्ण चक्र में मान, औसत मान कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो केवल आपके पास पावर कितनी बचेगी, one upon two V naught I naught. आप इसको ब्रेक करके लिख सकते हो, वन अपॉन टू को रूट टू रूट टू दो बार, रूट टू रूट टू दो बार और कॉस फाई। तो ये क्या बन गया, वी आर एम एस, ये बन गया I R M S और ये बन गया कॉस फाई। तो average power equal to V R M S I R M S cos phi. बोलो क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
एक बार अच्छे से डेरिवेशन को देख लो, जल्दबाजी नहीं करो, आराम से देख लो डेरिवेशन को, और जिस पॉइंट में प्रॉब्लम है उसको बताओ मेरे को। बेटा कॉस फाई को बोलते हैं शक्ति गुणांक, पावर फैक्टर। कॉस फाई को बोलते हैं पावर फैक्टर, कॉस फाई को बोला करते हैं पावर फैक्टर। तो ये कॉस फाई की वैल्यू अगर आप डायग्राम से भी निकालना चाहो तो निकाल सकते हो, हमने पढ़ा दी आपको। देखो ये एंगल क्या हुआ करता था, फाई, और ये जाता था वोल्टेज और ये जाती थी करंट। ओके, तो कॉस फाई इक्वल टू आधार बटे कर्ण, कॉस फाई इक्वल टू आधार बटे कर्ण, ठीक है ना। तो अपने पास क्या हो जाएगा, आधार कितना है आई और कर्ण कितना है V. Okay, cos phi equal to I upon V, इसकी जरूरत नहीं है। हम्म, एक minute, but R by Z आता है ना। कॉस फाई इक्वल टू आधार इसमें आई ले लिया है और इसमें अपन ने वी ले लिया है। हम्म, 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 कुछ यहाँ पे मिस्टेक हो रही है। कॉस फाई की वैल्यू छोड़ दो अभी, कॉस फाई की वैल्यू पे बात नहीं करेंगे, कुछ थोड़ा सा मिस्टेक हो रही है। फेजर डायग्राम को देख करके क्वेश्चन बनाना पड़ेगा। बस ये जान लो कि कॉस फाई को शक्ति गुणांक बोलते हैं, कॉस फाई को शक्ति गुणांक बोलते हैं। जहां पर उसकी जरूरत होगी तो उसकी फिर हम बात करेंगे। तो कॉस फाई को क्या बोला जाता है, शक्ति गुणांक। कॉस फाई को परिपथ का शक्ति गुणांक कहते हैं और इसका मान परिपथ की प्रकृति पर निर्भर करता है। इसका मान परिपथ की प्रकृति पर निर्भर करता है। मेन आपके लिए फार्मूला क्या है, एवरेज पावर का। ये फार्मूला कॉपी में नोट कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एवरेज पावर का। अब इसका मैं एक आपको चमत्कार बताता हूँ, इस पावर का, एवरेज पावर के फार्मूले का चमत्कार क्या है। देखिए क्या है इस पावर का। आप कहोगे सर कॉस फाई का इस्तेमाल क्या है। कॉस फाई का इस्तेमाल देखिए क्या है। आपके पास अगर शुद्ध धारतीय परिपथ है, शुद्ध धारतीय परिपथ आपने देखा है कि यदि आपके पास में शुद्ध धारतीय परिपथ है, प्योर सी सर्किट, तो आपने देखा था प्योर सी सर्किट में करंट लीड करती थी और वोल्टेज लैग करता था, ये था वोल्टेज। अगर दोनों के बीच का हम एंगल देखें कितना है, 90 डिग्री। और यदि शुद्ध धारतीय परिपथ की हम निकालें पावर, तो अभी आपने पढ़ाया एवरेज पावर बराबर V R M S into I R M S into cos phi. तो फाई का मान यहाँ पे कितने डिग्री है, 90 डिग्री। तो कॉस फाई की वैल्यू रख देंगे, कॉस 90 कितना होता है, जीरो। तो सब कुछ कितना हो जाएगा, जीरो। क्यों? क्योंकि कॉस 90 का मान जो होता है जीरो होता है। इसी तरीके से यदि आप शुद्ध प्रेरकीय परिपथ ले लो, ये प्रेरक है, कॉइल है, और यहाँ पे आपने धारा लगाई है, सप्लाई लगाई है, और यदि आप इसकी एवरेज पावर निकालोगे पी एवरेज, तो कितना आएगा, I R M S जो होगा होगा, वी आर एम एस जो होगा होगा, कॉस फाई। भाई फाई फिर से देखो, आपको पता है कि प्रेरक में धारा यूं जाती है और वोल्टेज यूं जाता है, और दोनों के बीच का एंगल कितने डिग्री होता है, 90 डिग्री। तो कॉस 90 का मान कितना होता है, जीरो। बिल्कुल सही। बस यही मैं समझाना चाह रहा था आपको कि जो कॉस फाई होता है, कॉस फाई पर शक्ति का मान डिपेंड किया करता है। तो फाई यहाँ पे क्या होता है, फाई यहाँ पे होता है एंगल ऑफ फेज, कला कोण। फाई यहाँ पे होता है कला कोण, एंगल ऑफ फेज।
चलिए, तो ये यहाँ पर आई होप इसको आज यहाँ पे जितना पढ़ा दिया मैंने, आप उसको पढ़ करके आइए। काफ़ी सारे क्वेश्चंस अच्छे अच्छे आपको मिल रहे हैं यहाँ पे। देखिए, जैसे pratyavarti dhara क्या होती है और दिष्ट धारा में क्या होता है, अंतर होता है। आज आपके पास पूरा वक्त है, संडे है, और आप लोग इसका इस्तेमाल करते हुए पूरा इसकी खिड़कियाँ बना लें। जो हमारा तरीका है बताने का, पढ़ाने का, उसको खिड़कियाँ बना करके आज कंप्लीट करके इसको पूरे दृढ़ निश्चय के साथ इस शीट को, फाइल को कंप्लीट करके मेरे को भेजें। एक दो पॉइंट आपको ज़रूर नए मिलेंगे, उनको हम लोग कल डिस्कस करेंगे।